नमस्कार सभी को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज के वीडियो में अपन सिविक्स के महत्वपूर्ण क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। ठीक है, ये Part-2 है, Part-1 अपन पहले ही पढ़ चुके थे। अगर वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, वहाँ से जाकर के विजिट कर सकते हैं। ठीक है, और इसमें 70 महत्वपूर्ण क्वेश्चन पढ़ने वाले हैं। अगर इस सीरीज से आप अभी तक नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करिए चैनल को, साथ ही बेल आइकन को हिट करना ना भूलें, जिससे आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे समय से। ठीक है, तो देखते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हमारा क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्रमांक 2, शॉक थेरेपी से आप क्या समझते हैं। ठीक है, तो हेडिंग बना करके ही आपको आंसर एग्जाम में लिखना है। शॉक थेरेपी हेडिंग बनाएंगे, उसके बाद लिखेंगे। ठीक है, तो मैंने लिख दिया यहाँ पे शॉक थेरेपी आंसर लिख करके। सोवियत संघ के विघटन के बाद, यानी कि सोवियत संघ था, पूरे विश्व में दो महाशक्तियाँ थीं, एक सोवियत संघ और अमेरिका। तो जो सोवियत संघ है वो धीरे-धीरे बिखर जाता है, टूट जाता है। ठीक है, क्योंकि यहाँ पे समाजवादी व्यवस्था थी, समाजवाद की वजह से वहाँ के लोगों का पूरी तरह से विकास नहीं हो पा रहा था, है ना, तरक्की नहीं कर पा रहे थे वो लोग। इसलिए उन्होंने सोचा क्यों ना हम पूंजीवादी व्यवस्था अपनाएं। ठीक है, तो धीरे-धीरे सोवियत संघ जो है बिखर जाता है। तो मैं थोड़ी सी यहाँ पे कहानी भी सुनाता चलूँगा बीच-बीच में, ठीक है, ताकि आपको क्वेश्चन जो है समझने में दिक्कत ना आए। सोवियत संघ के विघटन के बाद जो पूर्वी सोवियत संघ, यानी कि सोवियत संघ का जो पूर्वी वाला हिस्सा, ठीक है, के बड़े देशों ने, यहाँ पे ने है, अब समाजवाद व्यवस्था को छोड़कर पूंजीवादी व्यवस्था अपनाने की सोचने लगे। यानी कि जो पूर्वी सोवियत संघ के देश थे उन्हें लगा कि समाजवादी, जो समाजवाद वाली व्यवस्था है उससे हमारा विकास नहीं हो रहा है, तो हमें तरक्की करने के लिए पूंजीवाद व्यवस्था को अपनाना पड़ेगा। ठीक है, तो वो समाजवाद को सोवियत संघ के जो पूर्वी क्षेत्र वाले लोग थे वो समा-, मतलब समाजवाद को छोड़ करके पूंजीवाद की तरफ बढ़ने लग गए। ठीक है, ताकि वो तरक्की कर सकें। उन्होंने मतलब तर्क दिया था, जैसे अमेरिका पूंजीवाद को अपनाकर अपने आप को आर्थिक तथा राजनीतिक विषयों पर मजबूत कर रहा है और हम भी ऐसा करेंगे। उन्होंने ये तर्क दिया कि अमेरिका की जो व्यवस्था है वो पूंजीवादी है, अमेरिका पूंजीवादी की वजह से इतनी सारी तरक्की कर पाया। पूंजीवाद का मतलब होता है निजी संपत्ति को बढ़ावा देना, यानी कि सेल्फ संपत्ति, अपनी संपत्ति को बढ़ावा देना। लेकिन समाजवाद में पता है संपत्ति, पूरी जो संपत्ति होती है वह समूह की होती है। समूह का मतलब पूरे ग्रुप की, यानी कि राष्ट्र की, देश की संपत्ति मानी जाती है। ठीक है, पूंजीवाद में निजी संपत्ति को बढ़ावा दिया जाता है। तो आप सम-, मतलब समाजवाद वाली व्यवस्था में और पूंजीवादी व्यवस्था में दोनों में अंतर समझ रहे होंगे। अच्छा, एक बात बताएं, पूंजीवादी व्यवस्था में तरक्की क्यों कर पाते हैं लोग? क्योंकि निजी संपत्ति बढ़ाने के लिए हर व्यक्ति ज़्यादा से ज़्यादा काम करेगा ताकि उसकी निजी संपत्ति बढ़ जाए, है ना। लेकिन जब समूह की संपत्ति होती, पूरे ग्रुप की, पूरे देश की, तो हर व्यक्ति सोचता है अरे बाकी लोग कर ही रहे हैं तो हम क्यों करें, है ना। सबके मन में यही भावना आ जाती है, जिसकी वजह से देश तरक्की नहीं कर पाता है। लेकिन पूंजीवादी व्यवस्था में अपने लिए हर कोई व्यक्ति काम कर रहा होता है अपनी निजी संपत्ति बढ़ाने के लिए, तो वहाँ पर तरक्की ज़्यादा होती है, है ना। समझ पाए होंगे आप। ठीक है, तो ये यहाँ पर ऐसा ही हो रहा था कुछ।
है ना। आगे पढ़ते हैं, अपन ने यहाँ तक पढ़ लिया था। रूस, मध्य एशिया के गणराज्य और पूर्वी यूरोप के देशों में पूंजीवाद के लिए एक विशेष मॉडल अपनाया गया था कि हम पूंजीवाद को अपनाएंगे। उन्होंने एक मॉडल अपनाया था जिसी का न, जिसका नाम रख दिया था मतलब शॉक थेरेपी। उसी मॉडल का नाम था शॉक थेरेपी, है ना। यानी कि जो सोवियत संघ वाली यानी कि समाजवादी व्यवस्था को छोड़ करके पूंजीवाद अपनाना ही शॉक थेरेपी कहलाता है। अब बात समझ गए होंगे शॉक थेरेपी का मतलब क्या था, यानी कि समाजवाद को छोड़ करके ये पूंजीवाद की तरफ बढ़ना शॉक थेरेपी कहलाया, ठीक है। विश्व बैंक, इसका नाम किसने दिया? शॉक थेरेपी नाम किसने दिया था? विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित इस मॉडल को शॉक थेरेपी कहा गया, अर्थात आघात पहुंचाकर उपचार करना कहा गया था। आघात पहुंचाकर मतलब पहले जनता परेशान हो गई थी, दुखी हो गई थी, मतलब लाइलाज हो गई थी, उसके बाद उसका इलाज करना, ट्रीटमेंट देना, है ना, तो आप समझ गए होंगे उपचार करना, ठीक। तो I hope इस क्वेश्चन को तो आप समझ ही गए होंगे। अब देखेंगे अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन, क्वेश्चन क्रमांक तीन, ये काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, अक्सर परीक्षा में पूछा गया है। शॉक थेरेपी से सोवियत संघ में क्या बदलाव आए, ठीक है। तो सर मैंने हेडिंग बना करके लिख दिया है, आप इसी तरह से एग्जाम में लिखना रहेगा आपको, ठीक है। शॉक थेरेपी से सोवियत संघ में निम्नलिखित बदलाव आए, इस तरह से एक हेडिंग मतलब एक लाइन लिख देनी। उसके बाद पहला बदलाव ये आया, पूंजीवाद अर्थव्यवस्था को अपनाया गया था, ठीक है। सोवियत संघ में पहले समाजवादी व्यवस्था थी, समाजवाद से वो चलता था पूरा, ठीक है। लेकिन अब क्या हो गया, वहाँ पे पूंजीवाद व्यवस्था आ गई, ठीक है, पूंजीवाद को अपनाया गया था। उसके बाद है निजी स्वामित्व को बढ़ावा दिया गया या अपनाया गया था। निजी संपत्ति स्वामित्व का मतलब है संपत्ति, स्वयं की संपत्ति को बढ़ावा दिया गया, निजी संपत्ति। संपत्ति दो प्रकार की होती है, एक होती देश की, एक होती हमारी निजी, ठीक है। तो यहाँ पे देश की संपत्ति को नहीं बढ़ावा दिया गया था, स्वयं की संपत्ति को बढ़ावा दिया गया था। उससे पहले वहाँ पे ऐसा ही था, यानी कि पूरे ग्रुप की संपत्ति को बढ़ावा दिया जा रहा था, कंपनी सारी ग्रुप की होंगी, मतलब देश की होंगी, कहने का मतलब ये है, ठीक है, सरकारी होंगी, कहने का मतलब ये है। लेकिन बाद में क्या हुआ कि सर यहाँ की कंपनियाँ जितनी भी हैं वो सब प्राइवेट कर दी जाएँ, निजी हाथों में दे दी जाएँ। मान लीजिए आपकी कर दी जाए कोई कंपनी तो आप ज़्यादा मेहनत से काम करवाएंगे उसमें, है ना। लेकिन जब तक सरकारी थी तो आपको कोई मतलब ही नहीं था, आप क्यों काम करवाएंगे, ठीक है। सामूहिक फर्म को निजी फर्म में बदला गया था, यानी कि फर्म का मतलब कोई कंपनी वगैरह जो कि समूह की थी, ग्रुप की थी, अब निजी कर दी गई, ठीक है। पूंजीवाद पद्धति से खेती की जाने लगी। अब खेती भी पूंजीवाद पद्धति से, पहले समूह करता था, सरकार करवाती थी, है ना, तो खेती में पैदावार कम हो रहा है। अब क्या हो रहा है, मतलब निजी हाथों में दे दी गई, आपको सौंप दी गई है खेती, आप करिएगा अपने हिसाब से, तो आप मेहनत से करवाएंगे, ठीक है।
पूंजीवाद पद्धति से खेती की जाने लगी, मशीनों का ज़्यादा इस्तेमाल खेती के लिए किया गया, ज़्यादा से ज़्यादा मशीनों का इस्तेमाल खेती के लिए करोगे। आगे क्या होता है, अब ऐसा माना जाने लगा कि ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार से ही विकास होगा। पता है ऐसा क्यों मान रहे ये लोग? पता है अमेरिका जो है व्यापार की वजह से विका, विकास कर रहा था, तो इन्हें लगा कि अमेरिका के पास जो व्यवस्था है वो पूंजीवाद है और वो ज़्यादा से ज़्यादा व्यापार कर रहा है, इसकी वजह से वो तरक्की कर रहा है, है ना। तो इन्हें जलन हुई, तो इन्हें भी लगा कि हम भी क्या करें, ज़्यादा से ज़्यादा विकास मतलब व्यापार करें तभी हमारा विकास होगा, ठीक है। आगे मुक्त व्यापार अपनाया इन्होंने। मुक्त व्यापार मतलब टैक्स कम लगेगा, कोई भी हमारे यहाँ व्यापार कर सकता है, ठीक है। तो व्यापार को इन्होंने छूट दी। उसके बाद क्या है, अब आपस आपसी या आपस आपसी व्यापार, ठीक है, यहाँ पर आपसी है। अब आपसी व्यापार ना करके पश्चिमी देशों से व्यापार किया जाने लगा। पहले ये आपस में व्यापार करते थे, मतलब आपस में आपसी देश, इसके संग में, इसके ग्रुप में जो भी देश शामिल थे उन्हीं के साथ ये चीज़ें बेच सकते थे, खरीद सकते थे, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, पश्चिमी देशों से व्यापार शुरू कर दिया कि हमें जो आपस में व्यापार कर रहे हैं इस व्यापार के दायरे को और बड़ा करना होगा, पश्चिमी देशों के साथ आ, मतलब व्यापार करना होगा, जिससे क्या होगा, व्यापार की वजह से इनकम बढ़ जाएगी, है ना, और हमारा विकास होगा, हम तरक्की करेंगे, ऐसा लगा इन्हें, ठीक है। तो I hope आपको ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया हो। क्रमांक चार, शॉक थेरेपी के क्या परिणाम रहे, ठीक है। तो शॉक थेरेपी के परिणाम, तो पहला परिणाम ये था, शॉक थेरेपी से पूरी अर्थव्यवस्था तहस नहस हो गई, है ना। सोवियत संघ की जो पूरी अर्थव्यवस्था थी वो चरमरा गई, तहस नहस हो गई, ठीक है। उसके बाद है जनता को बर्बादी की मार झेलनी पड़ी। पूंजीवादी व्यवस्था अपनाने से जनता को बर्बादी की मार झेलने पड़ गई, ठीक है। तो जनता बर्बाद होने लग गई। महत्वपूर्ण उद्योगों को कम से कम कीमतों पर बेच दिया गया था, यानी कि पहले जो समूह के उद्योग थे, उद्योग धंधे कारखाने के समूह के थे, ग्रुप के थे, उन्हें सस्ते में बेच दिया गया था, क्योंकि सब लोग तो खरीद नहीं सकते थे, जो पूंजीपति थे वही खरीद सकते थे, तो उन्होंने पौने औने दामों में खरीद लिया, है ना, सस्ते दामों में बेच दिया गया था। शॉक थेरेपी को इतिहास की सबसे गर्म सेल कहा गया, यानी कि चीज़ें यहाँ पे कुछ तो बहुत सस्ती बिक गई और लेकिन महंगाई बढ़ गई। महंगाई इसलिए बढ़ गई क्योंकि जो चीज़ें बाहर से मंगाने पड़ गई, खाने पीने की चीज़ें भी कम पड़ गई। जब बाहर से चीज़ें आती हैं ना तो महंगी बिकती हैं वो, है ना। ऐसा क्यों हुआ? और रूसी मुद्रा रूबल में गिरावट आ गई, यानी कि जब अर्थव्यवस्था चौपट हो जाती है तो मतलब मुद्रा गिरने लग जाती है। जैसे कि अमेरिका की मुद्रा आज देखें तो वहाँ मतलब तिरासी रुपये का एक डॉलर की कीमत तिरासी रुपये बयासी से ऊपर है, तिरासी के समथिंग है, ठीक है। तो ऐसा क्यों है? वो ये दिखाता है कि वो इंडिया से ज़्यादा तरक्की कर रहा है, है ना। कोई देश जब तरक्की करता है तो उसकी जो मुद्रा है, यानी कि वहाँ का रुपया, मुद्रा अलग-अलग होती है ना, अमेरिका में डॉलर होता है, इंडिया में रुपया है, तो रुपया डॉलर से नीचे क्यों है? क्योंकि जो अमेरिका है उसकी अर्थव्यवस्था अपने से ऊंची है, इसलिए डॉलर की कीमत ज़्यादा है, है ना।
तो अर्थव्यवस्था को दिखाती है। तो रूबल गिर गई थी, रूबल जो मुद्रा है, अपने यहाँ जैसे रुपया है वैसे ही मतलब रूसी मुद्रा का नाम है रूबल, ठीक है। तो उसमें गिरावट आ गई थी उस समय बहुत ज़्यादा, ठीक। अगला है, लोगों ने जो पैसा बचा कर रखा था अब वह खर्च हो गया, यानी कि लोगों ने अपनी सेविंग करके रखी थी, अब वो ख़त्म हो गई, खर्च होने लग गई, है ना, क्योंकि महंगाई बढ़ गई एकदम से। आगे है, सामूहिक खेती की प्रणाली ख़त्म हो गई। पहले यानी कि ग्रुप की, समूह की खेती होती थी, समूह मिलाकर के लोग करते थे। अब खेती किसी एक व्यक्ति के हाथ में दे गई, दे दी गई, और वो क्या कर रहा है, व्यापार कर रहा है, वो तो चीज़ें अपनी महंगी बेचेगा तो महंगाई तो बढ़ी जाएगी, है ना। अमीर और अमीर और अच्छा, अमीर और अमीर होने लग गए, गरीब और गरीब हो रहे थे, क्योंकि अमीर लोग तो व्यापार कर रहे थे, बिजनेस से उनका पैसा बढ़ रहा था, लेकिन गरीब क्या कर रहे थे, गरीब खाली हो गए थे, है ना, उनके पास कोई काम ही नहीं, तो वो करें क्या, क्योंकि सबके लिए रोज़गार तो मिल नहीं सकता। उनके लिए खाने वाली चीज़ें, खाने पीने वाले सामान जो थे उनकी कीमत बढ़ गई थी, तो उनके पास थोड़ा बहुत पैसा बचा खुचा था, वो खाने पीने में खर्च हो गया, तो गरीब गरीब होने लग गया। लेकिन अमीर के पास तो पैसा आ रहा था कि वो बिजनेस करने लग गया, व्यापार करने लग गया, निजी संपत्ति बढ़ाने के लिए काम करने लग गया, ठीक है। तो गरीब गरीब होने लग गया, अमीर अमीर होता जा रहा था। आगे क्या हुआ इसका परिणाम, खाद्यान्न का आयात करना पड़ा, यानी कि खाने पीने की चीज़ें इतनी कम पड़ गई कि बाहर से मंगाने पड़ी, दूसरे देशों से मंगाने पड़ी, ठीक है। औद्योगिक ढांचा चरमरा गया था, यानी कारखाने भी ठप होने लग गए बहुत सारे, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, है ना, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें वीडियोस, ठीक है। Thanks watching for video.